6500 जोड़ कर्मचारियों को कॉन्ट्रैक्ट पर रखने की तैयारी आज एमसीडी सदन की बैठक में कई महत्वपूर्ण प्रस्ताव हो सकते हैं। पास नई दिल्ली एमसीडी बुधवार को होने वाली सदन की बैठक में कई महत्वपूर्ण प्रस्ताव लेकर आ रही है। इनमें 6500 से अधिक कर्मचारियों को कॉन्ट्रैक्ट पर रखने का प्रस्ताव सबसे अहम है। इनमें सफाई कर्मचारियों के साथ साथ सिक्योरिटी गाइर्स भी शामिल हैं। इसके अलावा लगभग 700 एमसीडी स्कूलों में सीसीटीवी कैमरे लगने का प्रस्ताव भी शामिल है। विपक्ष का कहना है कि ये सभी प्रस्ताव करोड़ों रुपए के हैं और इसकी फाइनेंशियल पावर स्टैंडिंग कमेटी प्रस्ताव सदन से पास भी हो जाते हैं तो कॉन्ट्रैक्टर की एमसीडी के पास सफाई कर्मचारियों की भारी कमी है। इस वजह से स्कूलों, डिस्पेंसरी, हॉस्पिटल्स और विपक्ष का सवाल, करोड़ों के प्रस्ताव पास भी हो गए तो बिना स्टैंडिंग कमेटी के इनकी पेमेंट कैसे होगी, के पास है, लेकिन अभी तक स्टैंडिंग कमेटी का गठन ही नहीं हुआ है। ऐसे में सवाल यह है कि अगर ये संग्रहालयों में सफाई नहीं हो पा रही है, इस कमी को दूर करने के लिए एमसीडी ने 3600 से अधिक सफाई कर्मचारियों को कॉन्ट्रैक्ट पर रखने का फैसला लिया है। इससे संबंधित प्रस्ताव सदन में लाया जा रहा है, रुपये खर्च होंगे। इसके अलावा एमसीडी 700 स्कूलों, इसके अलावा 2900 से अधिक सिक्योरिटी गार्डों को भी कॉन्ट्रैक्ट पर रखने का प्रस्ताव लाया जाएगा। सफाई कर्मचारियों और सिक्योरिटी गार्डों को रखने पर लगभग 220 करोड़ में सीसीटीवी कैमरे लगने की योजना को भी पूरा करना चाहती है। सीसीटीवी लगाने पर भी लगभग 25 करोड़ रुपए खर्च होंगे। विपक्ष का कहना है कि एमसीडी जितने भी प्रस्ताव सदन में पास कराने के लिए लेकर आ रही है, इन बड़े प्रोजेक्ट्स को मंजूरी देने की पावर स्टैंडिंग कमेटी के पास ही है। उनका कहना है कि सदन से पास होने के बाद अगर इन पर काम शुरू भी हो जाता है तो कॉन्ट्रैक्टर की पेमेंट का भुगतान कैसे होगा, क्योंकि स्टैंडिंग कमेटी का गठन ही नहीं हुआ है। विपक्ष का कहना है कि MCD new friends colony, Kalkaji और जंगपुरा में मल्टी स्टोरी पार्किंग बना रही थी। तीनों पार्किंग बनाने वाली कंपनी ने बीच में ही काम छोड़ दिया। इस वजह से तीनों पार्किंग का काम काफी समय से ठप पड़ा हुआ है। एमसीडी ने बचे हुए काम को पूरा करने के लिए 20 करोड़ रुपये और जोड़ दिए। इस तरह से 107 करोड़ का प्रोजेक्ट 127 करोड़ रुपये का हो गया। इससे संबंधित प्रस्ताव भी सदन में लाया जा रहा है।